ऐसी वो पर्सनैलिटी बनकर उभरा है ना, इंडिया में रोल मॉडल बन गए हर यंग जनरेशन का, जो भी यंग उधर से उठता है ना वो मोदी मोदी जो है ना वो क्या, क्या बोल रहा होता है।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब को मुबारकबाद कि अब उनको थर्ड टर्म मिल गई है।
कैसे?
आदत है ना, वो हिंदुइज्म है उसमें तो,
तो हिंदुइज्म हो तो क्या एक्सट्रीमिस्ट होता है इंसान?
हो जाता है एक्सट्रीमिस्ट।
देखें, ये बात तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि नरेंद्र मोदी ने अकेले, उनकी जमात ने अकेले विदाउट एनी सपोर्ट अगर 246 सीट्स ले ली हैं, ठीक है जी, आ, तो ये आप समझ लें कि they have they have come so far.
Congratulation to Narendra Modi और दूसरे नंबर पे इंडिया को मैं कंग्रेचुलेशन करूंगा कि बड़े खुशकिस्मत लोग हैं कि उनको ऐसी जो है वो मोदी साहब उनको मिले और जिस तरह की उनकी तरक्की हम देखते आ रहे हैं अगर दस सालों में, तो मेरे ख्याल में उन्होंने दुनिया इंडिया की किस्मत बदल के रख दी।
तो नरेंद्र मोदी साहब ने थर्ड टर्म हासिल कर ली, तो जालिमो मोदी आ गया है, ये बात सच साबित हो गई है।
तो हिंदुइज्म को ज़्यादा प्रमोट करते हैं, तो उनका जो मुल्क है वो, वो कह रहे हैं कि हाँ हमारा हिंदुस्तान है, तो ये सिर्फ जस्ट हिंदुस्तानियों का ही।
कि पूरी की पूरी पूरी की पूरी ऑपोजिशन पूरी की पूरी ऑपोजिशन मिलके इतनी सीटें नहीं ले सकी जितनी नरेंद्र मोदी ने अकेले सीटें ले ली हैं।
थर्ड उसको वो चांस मिला है उसको प्राइम मिनिस्टरशिप का चेयर पे बैठने का, तो उस बंदे की डेवलपमेंट भी उसके पीछे है, ठीक है, उसके काम जो है ना वो बोलते हैं वहाँ पे। इंडिया का उसने, मैं कहता हूँ, चेहरा ही बदल के रख दिया। इंडिया अगर ज़मीन बोझ था ना तो उसको आसमानों पे पहुँचा दिया। किसने पहुँचाया? वो मोदी ने पहुँचाया।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, भारत के अंदर चुनाव हो चुके हैं, चुनाव के नतीजे भी आ चुके हैं और यहाँ पर जो एनडीए है उसको यहाँ पर बहुमत मिला है कि वो अपनी सरकार यहाँ पर बनाए। अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी जो हैं वही कैंडिडेट है और वही प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर बनने वाले हैं। तो इसको लेकर ना पाकिस्तान के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा इस बात को अप्रिशिएट किया जा रहा है कि किस प्रकार से मोदी जी ने भारत के अंदर काम किया और तीसरी बार भी भारत की जनता ने, पिछली बार की तुलना में कम सीटें आई हैं बीजेपी की, लेकिन फिर भी भारत की जनता ने उनके ऊपर विश्वास जताया है और तीसरी बार जो है ना वो भारत के प्रधानमंत्री यहाँ पर बनने जा रहे हैं। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होगी, पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते
कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने थर्ड टर्म अपने नाम कर लिए, एक बार फिर से इंडिया में उनका डंका बजने जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे आप?
इसमें हैरानगी वाली तो कोई बात नहीं है, एक बंदे ने इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट, अगर इंडिया का नक्शा उसने चेंज करके रख दिया तो इसमें हैरानगी वाली तो मैं समझता हूँ कोई बात है नहीं। भाई ऐसी वो पर्सनैलिटी बनकर उभरा है ना, इंडिया में रोल मॉडल बन गए हर यंग जनरेशन का, जो भी यंग उधर से उठता है ना वो मोदी मोदी जो है ना वो क्या, क्या बोल रहा होता है। और इतनी मेजोरिटी के साथ जीतना, मैं कहता हूँ भाई कोई ऐसा वर्ल्ड लीडर नहीं है जितनी मेजोरिटी के साथ जीता हो और इतने कंसिस्टेंट परफॉर्म कर रहा हो। तो भाई ये क्रेडिट सारा जो जाता है ना ये मोदी को ही जाता है। और ऊपर से बात यह है कि अगर उसने वोट, उसको वोट मिला है ना, अगर उसको थर्ड उसको वो चांस मिला है उसको प्राइम मिनिस्टरशिप का चेयर पे बैठने का, तो उस बंदे की डेवलपमेंट भी उसके पीछे है, ठीक है, उसके काम जो है ना वो बोलते हैं वहाँ पे। इंडिया का उसने, मैं कहता हूँ, चेहरा ही बदल के रख दिया। इंडिया अगर ज़मीन बोझ था ना तो उसको आसमानों पे पहुँचा दिया। किसने पहुँचाया? वो मोदी ने पहुँचाया। अभी छः सात महीने अगर पहले की आप बात कर लेना तो Pakistani रुपी और इंडियन रुपी में तकरीबन इंडियन रुपी जो डेढ़ दो रुपये का था Pakistani, और आज साढ़े तीन रुपये से भी ऊपर हो गया है। इतनी डेवलपमेंट, आप लोग ये इंटरनेशनल डेवलपमेंट देख लें, इंटरनेशनल कंपनीज के जो सीईओज हैं वो सारे इंडियंस हैं। मतलब इतनी ज़्यादा तरक्की वहाँ पे हो गई है, हर मल्टीनेशनल कंपनी आप देख लें वो सारे उसके हेड ऑफिस जो है ना वो इंडिया में। अब इंडिया ऑटोमोबाइल कंपनी में आगे चला गया, इंडिया बाइकें बनाने में, इंडिया गाड़ियाँ बनाने में, इंडिया मेडिसिनल का वो इंडस्ट्री में दुनिया का नंबर वन प्रोड्यूसर बन गया भाई, दुनिया का नंबर वन सप्लायर बन गया है।
कि अपने उन्होंने इंडिया को ज़मीन से उठा के आसमान पे लेके एक तरह के ऊपर।
बिल्कुल, हमने इंडिया की हर डेवलपमेंट के ऊपर वीडियो की है। हमने देखा पिछले दस सालों में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं वो किस तरह उन्होंने मून मिशन किया कि पहली दफ़ा उनके दौरे हुकूमत में जो इंडिया है, इसरो है, उन्होंने चांद के साउथ पोल पर लैंड किया। हमने देखा किस तरह आईफोन के जो है वो स्टोर इंडिया में खुल रहे हैं, किस तरह इन्वेस्टर भाग भाग के इंडिया के साथ आ रहे हैं। आपको पता है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी दुनिया के पसंदीदा तरीन लीडर हैं।
जी जी, यानी कि फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल मैं भी मुबारकबाद पेश करता हूँ इंडिया वालों को कि उन्हें नरेंद्र मोदी दोबारा यानी कि प्राइम मिनिस्टर मिले, कि वो ऐसे लीडर हैं कि वो अपनी कौम के लिए काम करते हैं, हमारे लीडरों की तरह नहीं है, आते हैं खाते हैं और चले जाते हैं। उन्होंने काम करके दिखाया, इसलिए उन्होंने दोबारा मौका दिया उनको कि वो दोबारा आएँ, दोबारा उनके लिए करें, क्योंकि उन्होंने इतने ज़्यादा काम किए हैं, चांद पे गए हैं, हर किस्म का काम किया उन्होंने अपनी यानी कि कौम के लिए। वो एक अच्छे लीडर हैं, तो इसीलिए उन्होंने दोबारा यानी कि उनकी जो कौम है उन्होंने यानी कि ये ये अच्छा समझा कि हम दोबारा उनको लाएँ, वो हमारे लिए दोबारा अच्छा करें।
मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ बेहतरी ज़रूर नज़र आएगी और मेरे ख्याल से रिलेशंस बेहतर होने भी चाहिए। उसकी वजह यह है कि दोनों मुल्कों के मफाद के लिए बहुत बेहतर है। स्पेशली हम बात करेंगे इंडिया के लिए वो बेहतर हो ना हो, लेकिन पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर साबित हो सकते हैं अगर पाकिस्तान अपने रिलेशंस अपने हमसाए इंडिया के साथ कर ले तो।
अच्छा, हमने देखा है कि इंडिया ने हमेशा नेबर फर्स्ट की पॉलिसी कायम रखी है। आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी इस पॉलिसी को बरकरार रखते हुए पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश करेंगे? क्योंकि पाकिस्तान की जो हुकूमत आई है मुस्लिम लीग नून की, वो इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं। और हमने पहले भी देखा कि नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में नरेंद्र मोदी बगैर वीज़ा के पाकिस्तान आ गए। तो आपको लगता है कि एक बार फिर से दोनों मुल्कों में ताल्लुकात बेहतर होने की हम थोड़ी सी उम्मीद रखें?
जी जी, मैं वही बात करना चाह रहा हूँ कि इस टाइम जो हम ये कहना चाहेंगे कि पाकिस्तान को स्पेशली इंडिया के साथ अपने रिलेशंस को बेहतर करना चाहिए, क्योंकि जब तक आप अपने हमसायों के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं करेंगे तो आप अपनी तरक्की में पहला कदम उठा नहीं पाएंगे।
कि नरेंद्र मोदी ने एक स्क्रिप्ट लिखा है भारत के अंदर। बहुत सारे लोगों को ये बुरा लग रहा है कि, और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि वो हार गए। मैं जानना चाहता हूं वो कैसे हारे। अगर नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस जो है, जो तकरीबन ठीक है जी, जिसको दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए मेजॉरिटी के लिए, दो सौ चालीस तो बीजेपी अकेले ले गई है, उनको बत्तीस तैतीस सीटें और चाहिए, थर्टी टू और चाहिए, तो थर्टी टू कौन सा लेना काम है? While knowing that Narendra Modi has a hand on the pulse. Narendra Modi का हाथ है पल्स के ऊपर।
सो कितनी मेजॉरिटी चाहिए? बत्तीस सीटों की, पैंतीस सीटों की, वो ऑलरेडी उनके अलायंस के अंदर मौजूद है। सो वो नरेंद्र मोदी कह रहे हैं मैं बड़े फैसले करने जा रहा हूं, मैं छोटे फैसले नहीं करूंगा। सो वो बड़े फैसले ये तो कर सकते हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन के रिलेटेड तो बड़े फैसले ना शायद कर सकें, ठीक है, क्योंकि वो कोलिशन अलायंस में चले गए हैं। परफॉर्मेंस उन्होंने बहुत दिखाई है, लेकिन वो चले कोलिशन में गए हैं, इसलिए वो कह रहे हैं कि ये हम बड़े डिसीजन लेंगे। ये एक नया चैप्टर है जो कि इंडिया के अंदर लिखा जा रहा है। और मैं आपको बात बताऊं, यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर शायद बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि नहीं वो हार गए हैं, नरेंद्र मोदी नहीं हारे भाई, नरेंद्र मोदी जीत गया है। उसने 246 सीटें ली हैं, मुकाबले में 11 जमातें खड़ी हैं, 11 जमातें उतनी सीटें नहीं ले सकी अकेली जितनी बीजेपी ने अकेले ले ली हैं। सो बीजेपी ही है वो जमात जो इस वक्त पूरे नेशनल लैंडस्केप के ऊपर चल रही है। जो नरेंद्र मोदी ने खवातीन की बात की है, ठीक है जी, कि हमने खवातीन को सपोर्ट दिया, गवर्नेंस के मॉडल हमने डेवलप किए, आत्मनिर्भर भारत की बात की, वो कह रहे हैं हमने डिफेंस में अगर आत्मनिर्भर भारत की बात की है तो हम बाकी जगहों पे भी इस पे बात करेंगे। सो ये जो चीज है कि मैं हिस्ट्री लिखूंगा तीसरी दफा, तो वो हिस्ट्री तो लिखने जा रहे हैं ना, वो हिस्ट्री इस तरह लिखने जा रहे हैं because he is a second prime minister of India जो तीसरी दफा वजीर आजम बनेगा। यहाँ पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ हैं जो कि तीसरी दफा वजीर आजम बने। सो ये जो जिसे कहेंगे ना कि उनको एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी मिली है जी, उन्होंने अपना जो वादा किया था they have achieved that hand. वो अब क्वेश्चन ये है कि अब आप 10 साल आपने रूल किया हो मुल्क के अंदर, और 10 साल रूल करने के बाद आप इनकम्बेंसी फैक्टर हो, दो दफा आप वजीर आजम रहे हो, एंड then even आप सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हो, तो इसको क्या कहते हैं आप? और जो नरेंद्र, जो राहुल गांधी बार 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 कह रहे थे कॉन्स्टिट्यूशन की कि वो हमारे लिए गाइडिंग लाइट है, वो कॉन्स्टिट्यूशन को बचाया। The people of UP, UP के लोग बेसिकली वो कहते हैं कि सबसे ज्यादा जो पॉलिटिकल एक्यूमेन है वो यूपी के लोगों में है। This is what Rahul Gandhi is saying.
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने सुना है, अलग अलग छोटी छोटी वीडियो क्लिप आपने यहाँ पर देखी है, जहाँ पर आपने पाकिस्तानी पत्रकार कमर चीमा को भी वीडियो के एंड में सुना है। उससे पहले आपने पाकिस्तानी पब्लिक का रिएक्शन भी देखा है। उनको इस बात का पता है क्योंकि पाकिस्तान के हालात क्या है वो हमको पता है, और भारत के अंदर किस प्रकार से इकोनॉमी को लेकर काम हुआ, इन्वेस्टमेंट को लेकर काम हुआ, और किस प्रकार से हमने देखा है कि भारत जो है ना दुनिया की पाँचवीं बड़ी इकोनॉमी बना, इन्वेस्टमेंट किस प्रकार से भारत के अंदर आया है, इन सारी बातों का ऑब्वियसली बात है भारत की जनता को भी पता है और पाकिस्तानियों को भी इस बारे में पता है, क्योंकि वो भी अक्सर ही इसके बारे में न्यूज़ देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं, तो उनको भी इस बात बारे के बारे में पता है कि किस प्रकार से प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भारत के विकास के लिए लगातार जो है ना काम किया और उसी का नतीजा है कि एक बार फिर से भारत की जनता ने उनके ऊपर विश्वास जताया है। हालांकि उनको पूर्ण बहुमत नहीं मिला है, एनडीए को बहुमत मिला है, सिंगल बीजेपी को यहाँ पर बहुमत नहीं मिला है, फिर भी जो है ना एनडीए के पास बहुमत है और प्रधानमंत्री Modi जी जो है ना वो तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री यहाँ पर बनने जा रहे हैं। तो बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।